विपश्यना ध्यान के संबंध में अब तक हम तीन बातों पर पहले विचार कर चुके हैं कि विपश्यना से पहले आनापान स्मृति योग को किस तरह से साधना होता है। उसके बाद हमने बात की कि आनापान स्मृति योग को निरंतर बनाए रखने के लिए, अपने होश को जगाने के लिए हम इरियापथ के सहारे अपने को, अपने होश को, अपनी स्मृति को बनाए रखते हैं। आनापान और इरियापथ के बाद हमने बात की थी संप्रज्ञान पर। संप्रज्ञान अगर न हो तो आनापान स्मृति योग या इरियापथ टिका नहीं रह सकता, यानी हम विपश्यना के बाद भी, बावजूद भी हम उस मुकाम पर नहीं पहुंच सकते जिस मुकाम पर हमें बुद्ध निर्देश देते हैं, समझाते हैं, बताते हैं कि निर्वाण की अवस्था कैसे पाई जा सकती है। क्यों? क्योंकि संप्रज्ञान पर हमने बात करी थी कि अगर हमारा होश बन भी गया आनापान स्मृति से और इरियापथ के सहारे, उसके बावजूद भी संप्रज्ञान यानी प्रज्ञा के न होने से, विवेक के नहीं होने से, स्मृति के होने के बावजूद भी अगर हमारे अंदर प्रज्ञा न खुली तो फिर हम निर्वाण तक नहीं पहुंच पाएंगे। उसके बाद आज हम बात करेंगे प्रतिकूल मनसिकार पर, यानी जब हम आनापान स्मृति योग करते हैं, इरियापथ के सहारे आनापान को साधते हैं और संप्रज्ञान के सहारे अपने विवेक को, अपनी जागृति को बनाए रखते हैं, उसके बाद हमें ज़रूरत होती है प्रतिकूल मनसिकार को समझने की। यह विपश्यना ध्यान साधना में बहुत ही महत्वपूर्ण बात है और बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है विपश्यना ध्यान का। प्रतिकूल मनसिकार का क्या अर्थ होता है, पहले इस पर बात करते हैं। जैसे कि हम इस शब्द से ही देखते हैं कि मनसिकार, मनसिकार का अर्थ होता है कि, कि चिंतन मनन करना, कोई संकल्प लेना, कोई विकल्प। इस तरह से चिंतन मनन, संकल्प, विकल्प, यह मनसिकार कहलाते हैं। यानी मन में यह तरह तरह से बार बार उठते रहने वाले ख्याल, बार बार जो भी हम संकल्प और विकल्प हमारे अंदर उठते हैं, इनको मनसिकार कहते हैं। लेकिन हमारे अंदर क्या उठता है?
यानी जिसको हम मन कहते हैं, इस मन में यह जो संकल्प विकल्प उठते हैं, यह जो चिंतन मनन चलता रहता है, क्या कभी हमने इस पर विचार किया कि यह क्यों चलता है? अगर हम इस पर थोड़ा विचार करेंगे तो हमें यह पता चलेगा कि पुराना तो हमें नहीं पता, लेकिन जब तक कि याद है। अब जैसे मैं कल ऑफिस गया, ऑफिस में क्या चल रहा था, क्या हुआ था, क्या घटना घटी, क्या काम हुआ, क्या नहीं हुआ, जो भी हुआ वह मेरे मस्तक पटल पर, वह मेरी स्मृति में अभी बहुत तरोताज़ा है, याद है उसकी। यही याद, यही यही जो स्मृति है, यही स्मृति अब क्या करेगी, यह जब मैं घर आ जाऊंगा तो यह चिंतन मनन करेगी। अगर कोई इस तरह की कोई घटना घट गई है जो सामान्यतः नहीं घटती, या कुछ इस तरह का हो गया जो बिल्कुल ही नया है, या कुछ इस तरह का हो गया कि उसमें कोई सुख मिला, या इस तरह का हो गया कि उसमें दुख मिला, तो यह सब कुछ घर आने के बाद भी मेरे अंदर चलता रहेगा। यह चिंतन मनन संकल्प विकल्प क्यों चलता है? क्योंकि कोई कृत्य, कोई घटना, कोई इस तरह का कोई कार्य संपन्न हुआ है, उस कार्य के, उस उस कर्म के अभी तक हमारे संस्कार जो अंदर लगे हैं, जो स्मृति बनी है, वह अब बार-बार वह संस्कार उठकर एक भाप की तरह उड़ रहे हैं और बार-बार हमारे आगे आ रहे हैं। अब फिर कोई नई घटना घटेगी, फिर यह जो ऑफिस में हुआ यह नीचे चला जाएगा, फिर वह नई घटना के का चिंतन मनन चलता रहेगा। फिर कोई और नई घटना घटेगी, फिर यह चिंतन मनन जो पुरानी है वो फिर नीचे चला जाएगा, फिर वो नई घटना का चिंतन मनन संकल्प विकल्प उठने लगेगा। आपने इसको रोज़ महसूस किया होगा, अगर नहीं किया तो अब आप कर सकते हैं। धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे यह होता है कि जितना भी हमारा स्टोर है, जो भी नीचे दबता चला जा रहा है, यह कहीं जाता नहीं, यह नीचे दब जाता है। और स्मृति में, कभी स्मृति में ऊपर उठ के आता है, कभी विस्मृति में चला जाता है, लेकिन थोड़ा सा दिमाग पर जोर डालते हैं तो फिर वापस आ जाता है। यही कारण है कि बचपन से जब बच्चा पढ़ता है तो उसको बहुत सारी चीज़ें उसकी स्मृति में इतनी गहरी अंकित हो जाती हैं कि उसके बाद उसको बहुत कुछ जोर लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती।
जैसे खुद अपने को अपने को ही देखें, आपने फाइव की टेबल या टेन की टेबल या टू की टेबल बचपन में पढ़ी थी, उसके बाद तो शायद कभी नहीं पढ़ी होगी। लेकिन आज कोई आपसे पूछे कि फाइव की टेबल सुनाओ तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। क्या हुआ? स्मृति पर इतनी गहरी अंकित है कि आपको जोर भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, वह स्वतः ही आपके मुंह से निकल आएगी। इसी तरह से बहुत सारी स्मृतियाँ, बहुत सारे कर्म इतने गहरे बैठ चुके होते हैं कि उसके बारे में अब आपको बहुत ज़्यादा मन पर जोर डालने की भी ज़रूरत नहीं है। यह संस्कार बहुत गहरे में लग जाते हैं। और मैंने आपको तो टेबल की बात कही, फाइव की टेबल या टू की टेबल या टेन की टेबल, लेकिन वह कृत्य सोचो तो जरा अब, वह कृत्य जो आप जन्मों जन्मांतर से करते हुए आ रहे हैं, वह कृत्य स्मृति पर इतने गहरे अंकित हो चुके हैं जिनको संस्कार कहते हैं, जिनको बुद्ध ने कहा कि संस्कारों से दोबारा से भवलोक में मनुष्य उत्पन्न हो जाता है। यह संस्कार कौन से होते हैं? यह कौन सी स्मृति है जो इतनी गहरी अंकित होती है? इसमें सबसे बड़ी स्मृति है मनुष्य की काम वासना। और यह काम वासना इतनी गहरी है, और ऐसा नहीं कि सिर्फ मनुष्य जन्म से ही है। सोचो तो जरा, ज्ञानियों ने चौरासी लाख योनियां कही और ज्ञानियों ने इस पूरे भवचक्र को चार भागों में बांट दिया। वह चार भाग कौन से हैं? वह चार क्लासें कौन सी हैं? एक है घास फूस पेड़ पौधे पत्तियां, और दूसरी है कीड़े मकोड़े रेंगने वाले जानवर, और तीसरी है आकाश में उड़ने वाले पक्षी, और चौथी क्लास है पशुओं की, और उसी में फिर एक क्लास है मनुष्य की। देव, गंधर्व, किन्नर, राक्षस, यह सब इसी में आ जाते हैं मनुष्य में। तो कहने का अर्थ यह है कि इन क्लासों में, इन क्लासों को जो उन्होंने विभाजित किया, यह लगभग लगभग वो कहते हैं कि चौरासी लाख योनियां हैं इस तरह की। हम गिन नहीं सकते, लेकिन अगर आप स्मृति में भी डालेंगे तो आपकी स्मृति में आ नहीं पाएगा, क्योंकि इतनी क्लासेस हैं, इतनी इतनी योनियां हैं इस तरह की। अगर मोटे-मोटे तौर पर इन क्लासों को देखेंगे तो समझ में आएगा कितने प्रकार की घास पत्तियां ये वो हैं। लेकिन आप इसका अगर सोचेंगे कि अब मैं ढूंढूंगा चौरासी लाखों को गिनता हूँ, तो यह मनुष्य के बस की बात नहीं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आंखों से देखी भी नहीं जा सकती। तो समझने की कोशिश करते हैं कि इन योनियों में भी हम काम वासना के दर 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 बदर चलते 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 मनुष्य योनि तक पहुँचे हैं। और वासना नहीं होती अगर, तो फिर इस सृष्टि की उत्पत्ति नहीं हो सकती, यह सृष्टि यह क्रिएशन चल नहीं सकता। इसलिए वासना तो सभी क्लासों में रखी हुई है और यह स्मृति अंकित है हमारे उस ब्रेन पे, जिस ब्रेन को हम कहते हैं कि एक रेप्टिलियन ब्रेन है मनुष्य के अंदर, जो उसकी जहाँ से उसकी शुरुआत हुई है वहीं से आया हुआ है। एक ऊपरी भाग है, कॉर्टेक्स लेयर है ब्रेन की, जो मनुष्य ने जैसे जैसे मनुष्य की मनुष्य का विकास हुआ है उसके अंदर वह कॉर्टेक्स लेयर लगती चली गई है। जो वह सोचता और समझता चला गया उससे उसका विकास होता चला गया, वो कॉर्टेक्स लेयर है। लेकिन एक मूल ब्रेन है जो रेप्टिलियन ब्रेन के नाम से जाना जाता है, जहां हमारी हमारा स्वभाव, हमारा पैटर्न चलता रहता है। जिस तरह से एक मछली को देखा ना आपने, एक मछली चलती है आगे, उसके पीछे लाखों मछलियां चलती हैं और एक पैटर्न बनाकर चलती हैं। एक मछली मुड़ती है पीछे को, लाखों मछलियां एक साथ मुड़ती हैं, पैटर्न है। आकाश में पंछी उड़ते हैं, आपने देखा होगा कि हजारों पंछी उड़ते हैं, अटखेलियां करते हैं और हजारों पंछी एक ही पैटर्न बनाकर चलते हैं, उड़ते हैं। बगुलों की कतारें आपने देखी हैं आकाश में उड़ते हुए, और एक बगुला मुड़ता है, एक चिड़िया मुड़ती है, हजारों चिड़िया पीछे से मुड़ जाती हैं, पैटर्न है। और इसी तरीके से यह रेप्टिलियन ब्रेन हमारा मनुष्य के अंदर आया और इसी तरह से ये पैटर्न बनता है। जब आप कोई काम करते हैं वो काम होता चला जाता है, उसकी आदत पड़ती चली जाती है और धीरे धीरे उसमें हम निपुण होते चले जाते हैं। हमने कभी विचार नहीं किया, क्यों? क्योंकि अभी कभी हमने इस तरह से सोचा ही नहीं। हमारा जीवन तो अभी ऐसे ही चल रहा है जैसे एक अंधा व्यक्ति चारों तरफ से चारों तरफ को दौड़ लगाने की कोशिश करता है। उसे लगता है कि इस तरफ चलूं, उस तरफ चलूं, लेकिन अंधा है, कहाँ को चलेगा, कहीं भी गिर पड़ता है। अभी हमारी वैसी स्थिति, इसलिए अभी हमने कभी समझने की कोशिश नहीं की, कभी जानने की कोशिश नहीं की। वो बात ज़रूर है कि हम ज्ञानी अपने को बनते हैं, क्योंकि आजकल तो ज्ञान बड़ा आसान है। गूगल में आप एक बटन प्रेस करते हैं, आपको सारी नॉलेज आ जाती है। वो नॉलेज काम की हो ना हो, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, उसको आपका वो एक्सपीरियंस है नहीं है, लेकिन उसको पढ़ के हम कहते हैं कि हम ज्ञानी हो गए। और फिर उस ज्ञान को लेकर हमारे अंदर मैं और मेरा और अहंकार और बढ़ जाता है। अब हम किसी को सुनने और समझने को तैयार भी नहीं, क्योंकि हमें तो लगता है कि हम जानते ही हैं। मैंने अभी कल गूगल में पढ़ा, किसी आप, व्यक्ति को आप समझाओ, वो कहेगा कल मैंने गूगल में ऐसे पढ़ा था, आप ऐसा कह रहे हो। उसका अपना कोई एक्सपीरियंस नहीं, उसने पढ़ा है अभी, उसको अपनी ज़िंदगी का कोई एक्सपीरियंस नहीं। लेकिन क्या हमें काम वासना का अपनी पूरी ज़िंदगी में कोई एक्सपीरियंस नहीं है? कोई भी व्यक्ति हो, क्योंकि काम वासना तो बहुत अंदर गहरे में दबी है और अनंत जन्मों की यात्रा है, वहाँ से दबी हुई चली आ रही है, वहाँ से वो रिपीट होती चली आ रही है। तो बुद्ध हमें यहाँ बताते हैं कि मनसिकार बहुत गहरे होते हैं। एक मनसिकार मैंने आपको बताया कि कल आप ऑफिस गए और वह चिंतन मनन, वह संकल्प विकल्प आपके अंदर आ रहे हैं। आज आप फिर ऑफिस जाएंगे, आज फिर कुछ नया होगा, कुछ दूसरा होगा, वह पुराना कल का दब गया होगा, फिर आज का चिंतन चलेगा जो आज हुआ था। और एक मनसिकार ऐसा है जो बहुत गहरे में दबा हुआ है अनंत जन्मों तक, काम वासना का। इसी तरह से और भी कुछ ऐसी स्मृतियां हैं, ऐसे संस्कार हैं जो बहुत गहरे में लगे हुए होते हैं, हम समझ नहीं पाते। काम वासना के संस्कार को अगर देखें, इसीलिए बहुत लोगों के प्रश्न मेरे पास जैसे आए हैं कभी, तो उन प्रश्नों में उन्होंने मेरे से पूछा कि जैसे ही ध्यान करने बैठो तुरंत काम वासना के विचार आने लगते हैं। क्यों आते हैं काम वासना के विचार? या कोई ऐसा विचार क्यों आता है कि चलो उठो, वह काम बहुत ज़रूरी है? क्यों पैसे कमाने का कि चलो जल्दी जल्दी चलो, आज वहाँ कोई ठेकेदारी मिलने वाली है या आज कुछ वो काम करना है, जल्दी जल्दी चलो आज वो लड़की से शायद बात हो जाए, जल्दी जल्दी चलो आज शायद कोई डील फाइनल हो जाए। ये विचार क्यों उठ रहे हैं? ये विचार उठ रहे हैं क्योंकि ये बहुत गहरे में अंकित हैं। और काम वासना तो अनंत जन्मों की यात्रा से हमें मिली हुई है, हम इससे बनते हैं। यह भी एक कारण है, हम इसी से बनते हैं, नहीं तो हम बन नहीं सकते, हमारा शरीर बन नहीं सकता। तो हमें समझना होगा यह कि जब भी हम ध्यान पर बैठते हैं तो धीरे धीरे वह स्मृतियाँ, नीचे की दबी हुई स्मृतियाँ ऊपर आ-, आने लगती हैं। इसलिए शुरू शुरू में ध्यान बहुत ही रूखा और बहुत ही मुश्किल होता है, इसलिए लोग ध्यान को छोड़ देते हैं। और वही परख है, उसी समय मेहनत करनी है, उसी समय छोड़ना नहीं है, उसी समय बैठे रहना है, उसी समय अपनी पूरी ताकत लगानी है, उसी समय अपना दृढ़ संकल्प काम आता है। तो बुद्ध हमें यहाँ बता रहे हैं कि प्रतिकूल मनसिकार का अर्थ है कि कोई व्यक्ति जब अपने उन मन के संस्कारों को, उन मन के चिंतन मनन को, संकल्प विकल्प को समझता है, देखता है, तो अगर वह चिंतन मनन सही प्रकार का है तो फिर हम उसको कहते हैं योनिसो मनसिकार या योनिसा मनसिकार। और अगर वह गलत प्रकार का है तो वह हुआ अयोनिसा मनसिकार। तो यनोसी योनिसा मनसिकार से क्या होता है, मनुष्य की ऊपरी ऊपरी स्तर की सफाई होती है। ऊपरी ऊपरी तरफ से हमें लगता है कि अभी हम सही सोच रहे हैं। और अयोनिसा मनस्कार है कि नीचे की तरफ से हमें यह लगता है कि हमारे अंदर अभी बहुत गंदगी, बहुत गांठें हमारी बची हुई हैं हमारे अंदर बहुत। इसीलिए तो ध्यान में जैसे ही आप बैठते हैं वैसे ही काम वासना के नीचे से दबे हुए विचार ऊपर उठने आने लगते हैं। तो जो अयोनिसा मनसिकार है वह हमें गलत रास्ते पर ले जाता है। अगर हम उस अयोनिसिका अयोनिसा मनसिकार पर ध्यान देने लगेंगे तो क्या होगा, काम वासना का विचार आया, आपने उस काम वासना के विचार की तरफ ध्यान दिया, वह काम वासना का विचार धीरे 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 आपको या कई यादें दिलाएगा कि अरे वहाँ नाइट लाइफ में चलते हैं, अरे वहाँ क्लब में चलते हैं, वहाँ ज़्यादा लड़कियाँ आती हैं या लड़के आते हैं, या वहाँ चलते हैं वहाँ शराब अच्छी मिलती है, या वहाँ चलते हैं वहाँ ड्रग्स मिलेगी, वहाँ चलते हैं वहाँ कुछ मौज मस्ती करेंगे। या धीरे धीरे काम वासना इस तरह से रूट बनाएगी और उस रूट में हम फिर यह पूछेंगे कि कौन आदमी क्लब में जाता है, कौन आदमी जो है नाइट लाइफ में ज़्यादा जाता है, उस आदमी से हम कांटेक्ट बनाने की कोशिश करेंगे। ऐसे धीरे धीरे क्या होगा कि हम इस इन इस काम वासना की तरफ को हमारा एक रूट बनने लगेगा और धीरे धीरे हम उस तरफ को बढ़ने लगेंगे। इसी तरह से अगर हमारे अंदर ख्याल आ रहा है कि हमें पैसे कमाना है, कहीं से भी पैसे, किसी भी तरह से पैसे कमाने, तो हम क्या करेंगे, हम उन लोगों से कांटेक्ट देखेंगे कि जिन लोगों के पास पैसे हैं, जिन लोग जो लोग ठेकेदारी कर रहे हैं, जो लोग और काम कर रहे हैं, किसी तरीके से पैसा कमा रहे हैं, वो चाहे फेयर मीन्स हो चाहे अनफेयर मीन्स हो, लेकिन कहने का मतलब ये है कि अंदर एक बहुत नीचे में कोई मनसिकार दबा हुआ है, कोई बहुत गहरा संस्कार दबा हुआ है पैसे का। वो पैसे का संस्कार बार बार उठ के आता है बाहर, तो बार बार मनुष्य हाथ पांव अपने मारने लगता है। वो कांटेक्ट ढूंढेगा कि कौन सा आदमी बड़ा है, किस आदमी से क्या फ़ायदा लिया जा सकता है, किस आदमी से पैसे कमाने की ट्रिक्स ली जा सकती हैं, कौन आदमी मदद कर सकता है, कौन आदमी पैसे लेकर भी कुछ नौकरी लगा सकता है, कोई और हेल्प कर सकता है। तो वह आदमी फिर इस तरह के रूट बनाता है, इस तरह के विचार को वह कर्म तक अंजाम देता है। तो क्या हुआ कि योनिसा मनसिकार जो हमें अच्छे रास्ते की तरफ को ले जाता है और अयोनिसा मनसिकार जो हमें गलत रास्ते की ओर ले जाता है। और ये सही रास्ता और गलत रास्ता क्या करता है, ये फिर नए कर्म को अंजाम देता है। अब नया कर्म कहाँ से बना? नया कर्म बना कि पुराना संस्कार जो लगा हुआ था उस उस पुराने संस्कार की मार इतनी ज़्यादा है, उस पुराने संस्कार का दबाव इतना ज़्यादा है कि वह धकेल कर फिर नए कर्म उस तरह के ही करवा देता है। इसलिए मनुष्य इस भवलोक से निकल नहीं पाता, जिसको बुद्ध ने कहा कि इस भवलोक से निकलना आसान बिल्कुल भी नहीं है, बहुत कठिन है। और बिना किसी सत्पुरुष की संगति के और बिना किसी सद्धर्म के नहीं निकला जा सकता। यह बुद्ध के वचन है और सभी बुद्ध पुरुषों ने इसीलिए गुरु, सतगुरु, सत्संग, सद्धर्म की बात कही है। हमें इस बात पर बहुत गहरे में अपने अंदर रुक कर विचार करना चाहिए, बजाय इसके कि किसी भी बात को अपने मन से कुछ भी तोड़ मरोड़ कर कह देना या उसको समझ लेने से बेहतर है कि उस पर थोड़ा विचार किया जाए कि सभी बुद्ध पुरुष एक ही बात क्यों कह, कह रहे हैं। यह हमें थोड़ा एकांत में बैठकर विचार करना होगा। तो मैंने अभी आपको कहा कि प्रतिकूल मनसिकार आपको क्या करेगा, मनसिकार आपको क्या करेंगे, मनसिकार आपको जो भी आपके अंदर गहरे में बैठा हुआ है उस तरफ को ही ले जाएंगे और वही कर्म आपका फिर दोबारा से होने लगेंगे और इस तरह से निकलना मुश्किल हो जाएगा। तो बुद्ध कहते हैं कि जब इस तरह से मनसिकार हावी होते हैं तो उसमें प्रतिकूल मनसिकार की भावना करनी चाहिए। प्रतिकूल मनसिकार क्या होता है, अब इसको समझते हैं। अभी हमने मनसिकार समझे, मनसिकार को हमने दो भागों में समझा, योनिसा मनसिकार यानी वह अच्छे संस्कार और अच्छे मन में उठ रहे विचार जो अच्छे कर्म की तरफ ले जाते हैं, अयोनिसा मनसिकार जो बुरे कर्म जो संस्कार लगे हुए हैं वह और बुरे कर्मों को अंजाम देते हैं। और अगर हमारे अंदर प्रज्ञा नहीं हो तो फिर हम गहरे में अपने संस्कारों को नहीं देख सकते, क्योंकि इनकी मार बहुत गहरी होती है, क्योंकि यह हमारे अस्तित्व का, हमारे इस संसार में बने रहने का एक कारण भी होते हैं, जिसको हमने काम वासना के जरिए समझने की कोशिश करी। प्रतिकूल मनसिकार, बुद्ध ने कहा कि जब इस तरह के संस्कार हावी होने लगते हैं मन पर, मन पर वही भावनाएं उठने लगती हैं, वही चिंतन मनन होने लगता है, तो उसके लिए प्रतिकूल मनसिकार करना चाहिए। प्रतिकूल मनसिकार क्या होता है, जैसे कोई व्यक्ति को अंदर काम वासना के ही विचार आ रहे हैं, तो बुद्ध कहते हैं कि प्रतिकूल मनसिकार करो, यानी काम वासना के अनुकूल ही अनुकूल अगर चिंतन चल रहा हो तो फिर समाधि तक नहीं पहुंचा जाएगा। फिर तो यह अनुकूल ही अनुकूल चल रहा चिंतन एक दिन हमें दोबारा से इस काम वासना के कर्म में बहुत बुरी तरह से उलझा देगा और बहुत तरह से कर्मों को अंजाम दे देगा। और एक ही काम वासना का ही कर्म नहीं होगा, न जाने कितने कर्म उससे जुड़े हुए हैं। उससे पैसे कमाने का भी कर्म जुड़ा हुआ है। अनफेयर मीन्स से पैसे कमाए जाए कैसे, जब पैसे ज़्यादा आएंगे तभी ज़्यादा काम वासना भोगी जा सकती है, क्योंकि फिर तरह तरह की काम वासनाएं भोगी जा सकती हैं। पैसा चाहिए, फिर ड्रग्स चाहिए, फिर शराब चाहिए, फिर और कोई नशा चाहिए, फिर नाइट लाइफ चाहिए। इसके लिए क्या करना होगा? इसके लिए इस इतने मीन्स को बनाए रखने के लिए, इतने मीन्स को पाने के लिए फिर उस तरह से धंधे करने होंगे, उस तरह से व्यवसाय करना होगा, उस तरह से पैसा कमाना होगा, उस तरह से लोगों के साथ संबंध बनाने होंगे, उन लोगों से मेल मिलाप करना होगा। तो यह एक विशियस साइकिल है जो धीरे धीरे गर्त की तरफ यानी धीरे धीरे नरक की ओर ले जाएगा, जहाँ से कोई वापसी है भी नहीं। और अनंत जन्मों से हम यही कर रहे हैं। आज ज़रूर लगता है कि हमने सफ़ेद कपड़े पहन लिए, आज ज़रूर लगता है कि हमने भगवा कपड़े पहन लिए तो हम बहुत साफ सुथरे हो गए, ऊपर से लगता है ना ऐसा। इसको योनिसा मनसिकार बुद्ध कहते हैं कि चलो अभी तो तुम्हारे अंदर एक अच्छे कर्म करने की भावना जगी है, लेकिन वह नीचे दबा हुआ कर्म बहुत गहरा है, वह तुम्हारे कपड़ों से पता नहीं चलेगा, वह तुम्हारे सिर घोटा लेने से या लंबी दाढ़ी बना लेने से पता नहीं चलेगा, वह तो पता चलेगा जब ध्यान में बैठेंगे, जब एक टक अपने को अंदर में देखने की कोशिश करेंगे, तब पता चलेगा कि चिंतन क्या हो रहा है, तब पता चलेगा कि किस प्रकार की भावनाएं अंदर हैं। इसलिए तो सभी बुद्ध पुरुषों ने ध्यान की बात कही। अगर इस संसार से निकलना है तो ध्यान करना होगा, ध्यान के वजह बिना कोई नहीं निकल सकता। कोई पढ़ लिख के रट्टा मारने से, धर्म ग्रंथों का पाठ कर लेने से या ज्ञानी हो जाने से नहीं निकल सकता। निकलने का सिर्फ एक ही मार्ग है, वह है ध्यान का मार्ग। इसीलिए सभी बुद्ध पर पुरुषों ने ध्यान की बात कही। तो प्रतिकूल मनसिकार बुद्ध ने क्या कहा कि अगर इस तरह की वासनाओं के ख्याल उठ रहे हैं, कोई और ऐसी भावनाएं उठ रही हैं, तो फिर क्या होगा, फिर प्रज्ञा तो जग ही नहीं पाएगी और धीरे-धीरे हम फिर उन्हीं कर्मों को करने लग जाएंगे। प्रतिकूल मनसिकार में हम क्या करते हैं कि उस भावना के खिलाफ हमें फिर जो है प्रतिकूल चिंतन करना होता है। वो कैसे करते हैं, जैसे काम वासना का विचार उठा, काम वासना शरीर से भोगी जाती है, तो शरीर को अब हमें उसको प्रतिकूल तरह से सोचते हैं। जैसे बुद्ध ने बताया कि शरीर तो गंदगियों का घर है। क्या है इसमें गंदगियाँ? बुद्ध ने कहा कि इसमें केस है, इसमें लोम है, इसमें नख है, इसमें नसों का जाल है, इसमें हड्डियाँ हैं, इसमें पीव है, इसमें लहू है, इसमें लार है, इसमें पसीना है, मलमूत्र है।
सिर से लेकर पाँव तक इसमें गंदगी ही गंदगी है और नौ छिद्र हैं हमारे शरीर के अंदर, इन नौ छिद्रों से ये गंदगी बाहर निकलती है। इसलिए बुद्ध ने एक जगह कहा कि यह शरीर फोड़े की तरह है जिसके नौ मुंह हैं। क्या है ये नौ मुंह? दो आँख के सुराख, दो कान के सुराख, दो नाक के सुराख और एक मुंह का सुराख और दो नीचे की ओर इंद्रियों के सुराख। यानी इन नौ सुराखों से, इन नौ छेद छिद्रों से सिर्फ गंदगी और बदबू ही और बहुत ही गंदगी बाहर निकलती हुई दिखती है। तो बुद्ध ने इस तरह से समझाने की कोशिश की कि प्रतिकूल मनसिकार करना चाहिए। जब भी कुछ इस तरह के की भावना उठती है उसके खिलाफ मनसिकार करना चाहिए। उससे क्या होगा? उससे हमें धीरे धीरे हमारा मन ट्यून होगा कि अरे इसमें तो कुछ नहीं रखा। इसीलिए बुद्ध ने जब इस तरह के लोगों के लोगों के मन को देखा जो ध्यान के लिए आए हुए हैं, जो भिक्षु बन गए हैं, तो बुद्ध, क्योंकि बुद्ध तो मनुष्य को, मनुष्य के मन को ऐसे ही देख लेते हैं जिस तरह से हम सीटी स्कैन करते हैं या, या एक्सरे करते हैं, वो तो इस तरह से देख लेते हैं। इसलिए वह हर व्यक्ति को, हर भिक्षु को, हर जो भी व्यक्ति बुद्ध के संपर्क में आता है, बुद्ध उसको उस तरह से, उस तरह से कैसे उसकी सफाई होगी उसका इंतजाम करते हैं। किसी को सारिपुत्र के पास भेजते हैं, किसी को आनंद के पास भेजते हैं, किसी को महाकश्यप के पास भेजते हैं, किसी को उदय के पास भेजते हैं, किसी को नंद के पास भेजते हैं। क्यों? क्योंकि ये सब लोगों की, सब लोग अपने अपने तरह से उन भिक्षुओं को ट्यून करते हैं। इनके बुद्ध जानते हैं कि किस व्यक्ति को किसके साथ लगाना चाहिए। यह बुद्ध की अपने बुद्ध भगवान के अपने तरीके थे मनुष्य को उसको उसकी सफाई करने के। क्योंकि ध्यान तो बात की बात है, पहले उस मनुष्य की ट्यूनिंग तो हो, पहले वो उस तक पहुंचे तो सही जहां वो ध्यान में बैठ पाएगा। हमें इस पर भी विचार करना चाहिए। तो हमें प्रतिकूल भावना इस तरह से करनी चाहिए जैसे अभी बताया गया। तो शरीर में ऐसी भी कोई भी वस्तु नहीं जिसको सुंदर कहलाया जा सके। और बुद्ध ने बताने और समझाने की कोशिश भी की एक गाथा के जरिए कि यह शरीर एक दिन बूढ़ा हो जाएगा और इसमें सारी झुर्रियाँ पड़ जाएंगी, इसका सारा मांस लटक जाएगा। और जो व्यक्ति यह सोच रहा है कि वह खूबसूरत है, जो यह सोच रहा है कि उस, उसके जैसा कोई सुंदर नहीं, सुडौल नहीं, जो यह सोच रहा है कि वह और भी इसमें लेप लगाकर और भी इसको इसकी मालिश करके इसको सुंदर रख सकेगा, तो यह पॉसिबल नहीं है, यह संभव नहीं। एक न एक दिन यह काया, इसकी एक इसका एक वक्त है, इसकी एक उम्र है और यह धीरे धीरे ढलने लगती है। और एक दिन वह आएगा जिस जब इसमें सिर्फ हड्डियों का पिंजर ये रह जाएगा, इसमें हड्डियां ही हड्डियां रह जाएंगी। मनुष्य जिंदा दिखेगा लेकिन बहुत ही कुरूप दिख सकता है। तो जो अपने को इतना रूपवान समझ रहा है और उस रूपवान की वजह से जिसके अंदर दंभ है, जिसके अंदर अहंकार है, जिसके अंदर अहम है, जिसको अभी यही पता नहीं चलता कि उसका पाँव कहाँ पड़ता है रास्ते पर, अपने अहंकार की वजह से उसको इस भवलोक में धक्के खाने होंगे, उसको इस भवलोक से मुक्ति नहीं मिल सकती, क्योंकि अभी उसके अंदर वह समझ ही पैदा नहीं हुई, अभी उसको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, उसका अहंकार इतना बड़ा है। तो बुद्ध हमें बता रहे हैं कि प्रतिकूल मनस्विकार की भावना से हम दोबारा से अपने आप को ध्यान में टिका सकते हैं, ध्यान में लगा सकते हैं, ध्यान में बैठा सकते हैं, गंदगी का अलग-अलग तरीके से चिंतन कर सकते हैं। वो गंदगी भी नहीं है, वो हकीकत है। हकीकत को हम समझ नहीं पाते। क्यों? क्योंकि अभी तो हमारा ध्यान पूरी तरह से इतने अहंकार से भरा हुआ है, अभी तो हमें लगता है कि हमारे जैसा चेहरा किसी का नहीं। आपने देखा ना, आजकल तो सेल्फी का ज़माना है, आजकल तो मोबाइल पे फ़ोटो लेने का जम-, ज़माना है। किस तरह से आदमी अपने को देख देख कर, निहार निहार कर, कितने एंगलों से और कितने तरीके से, कितने फेशियल एक्सप्रेशन से फ़ोटो लेने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, ले लो आज, लेकिन वो रहने वाला नहीं है। उसमें अहंकार और उसमें अहम भाव जैसा कुछ नहीं, उसमें मैं और मेरा जैसा कुछ नहीं, क्योंकि यह पल प्रतिपल बदल रहा है। और जो व्यक्ति इन्हीं में फंसा हुआ है उसके लिए अभी भवलोक से ऊपर उठना बहुत मुश्किल का काम हो जाएगा। बुद्ध हमें यह बता रहे हैं। तो इसलिए बुद्ध कहते हैं कि जब एक ऐसी अवस्था आ जाती है जब चित्त एकाग्र होने लगता है, जब यह चिंतन करने लगता है, प्रतिकूल मनसिकार का मनन करने लगता है, तो फिर धीरे धीरे विपश्यना का काम शुरू होने लगता है। यहाँ से विपश्यना स्टार्ट होती है। अब वो देख पाता है, क्योंकि प्रतिकूल मनसिकार के बाद अब वह उसके अंदर एक, एक शांति आई है। ऐसे ही जैसे आग जल रही हो तो उसमें पानी डालते हैं तो धीरे धीरे वह आग शांत होती है। इसी तरह से प्रतिकूल मनसिकार मनुष्य के अहम को शांत करता है, मनुष्य को उसका आईना दिखाता है, हकीकत दिखाता है। वो जिस तरह से उसके अंदर वो बेग उठ रहा है संस्कारों का, काम वासना का, पैसे का, लोभ का, मोह का, क्रोध का, द्वेष का, राग का, यहाँ जब प्रतिकूल मनसिकार करके जब उसमें, उस आग में जब पानी पड़ता है तो धीरे धीरे एक ठहराव आता है, हकीकत का पता चलता है। तब यहाँ से शुरुआत होती है विपश्यना की। बुद्ध कहते हैं कि विपश्यना का काम उसके बाद ही शुरू होता है।
यदि विपश्यना का काम रंच मात्र भी न किया जाए और चित्त की एकाग्रता को पुष्ट करने के काम में ही लगा रहा जाए, तब भी समाधि उपलब्ध हो जाती है। लेकिन यह कौन सी समाधि होती है? तो बुद्ध कहते हैं कि इस तरह की आठ समाधियां होती थी और ये पहले इस तरह की समाधि करने का प्रचलन था और इसी तरह की गाथाएं, इसी तरह की कहानियां हमने सुनी भी हैं। और एक पराशर ऋषि हुए हैं, बहुत प्रसिद्ध ऋषि हैं और उनकी कहानी ज़रूर आप लोगों ने सुनी होगी कि पराशर न जाने कितने वर्षों तक, कहते हैं कि कई सौ वर्ष तक, उस समय की तो उम्र इतनी ज़्यादा होती थी, कई सौ वर्ष तक तपस्या करने के बाद जब उनको यह लगा कि उनको सिद्धि प्राप्त हो गई है, उनका ध्यान सद गया है, तो वो वहाँ से निकलकर फिर दोबारा से संसार की तरफ भ्रमण पर आए। और जब वो संसार के भ्रमण पर आए तो उनको नदी पार करके अब उस जंगल से, उस पर्वत से नीचे उतर कर नदी पार करके उनको शहर की तरफ आना था या गांव की तरफ आना था, घर की तरफ आना था, जो भी हो। तो नदी पार करने के लिए अब नदी पार कैसे करें? नदी तो, नदी पार तो कोई नाविक ही करेगा। लेकिन नाविक उस समय खाना खा रहा था, मछुआरा था, खाना खा रहा था। उसने कहा कि मैं तो अभी खाना खा रहा हूँ, थोड़ा इंतज़ार कर लो। वो बोला नहीं, हम इंतज़ार कैसे कर सकते हैं, हम एक ऋषि हैं, आपको पता नहीं। उसने कहा कि तो भगवान मैं तो खाना खा रहा हूँ, मेरी बेटी छोड़कर आ जाएगी। और कहते हैं कि पराशर ऋषि उस नाव पर बैठ गए और वो मछुआरे की बच्ची नाव चलाकर उनको पार ले जाने लगी। लेकिन मछुआरे की उस बच्ची को देखकर उनके अंदर काम वासना पैदा हो गई। यह कहानी कहती है, आप पढ़ेंगे पराशर ऋषि की कहानी तो आपको यह कहानी का पता चलेगा। और कहते हैं कि मछुआरे की बच्ची ने कहा कि महाराज आप ये क्या, क्या कर रहे हैं? वो बोला कि मेरे को अब यही करना है। तो उसने कहा कि सूरज देख रहा है। उसने कहा सूरज देख रहा है, ढक देंगे। उन्होंने अपने मंत्र पढ़े और सूरज को ढक दिया। तो कहते हैं कि इस तरह से उन्होंने जो भी वो कहती रही, उन्होंने अपनी तंत्र मंत्र, अपनी सिद्धि रिद्धि से वह सब उसके प्रतिकूल कर दिया और वह इस तरह से काम वासना से ग्रसित हो गए। तो कहने का अर्थ मेरा यह है, कहने का अर्थ यहाँ बुद्ध की जो देशना है उससे हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इस तरह की, की भी ध्यान साधनाएं होती थी जिसमें समाधि भी लग जाती थी, लेकिन वह अंदर की गांठें, वह अंदर की काम वासना के वो परतें, वह जड़ें ख़त्म नहीं होती थी, क्योंकि वह जड़ों की सफाई तो तभी होगी जब प्रज्ञा खुलेगी, जब विवेक खुलेगा। और प्रज्ञा और विवेक तभी खुलेगा जब, जिसको हम अभी पिछले वीडियोज़ में सुन के आए हैं, संप्रज्ञान। संप्रज्ञान जरूरी है।
सिर्फ स्मृति और सिर्फ, सिर्फ होश की जरूरी नहीं, संप्रज्ञान भी चाहिए, यानी प्रज्ञा भी चाहिए। प्रज्ञा निरंतर बनी रहे तो तब होश टिका रहता है। प्रज्ञा और विवेक के सहारे ही होश और स्मृति के साथ हम समाधि में उतरते हैं। तब हम इन मनुष्य के इंद्रियों से और इस शरीर के जो आवश्यकता है इससे ऊपर उठते हैं। शरीर और मन की आवश्यकता से ऊपर उठा जा सकता है सिर्फ प्रज्ञा और विवेक से। और यह प्रज्ञा और विवेक तभी पैदा होता है जब हम प्रतिकूल मनसिकार की शुरुआत में ही प्रतिकूल मनसिकार को समझें, अपने अंदर इस इन लगे हुए कुदरती संस्कारों को देखें और समझें कि कहाँ से यह संस्कार लगे हुए हैं और कितने गहरे में लगे हुए हैं। इसलिए बुद्ध कहते हैं कि समाधि तो तब भी लग जाएगी जब इस प्रकार के आठ प्रकार के ध्यान किए जाएंगे, जो अभी हम कहानी में समझ कर आए हैं। लेकिन इसके बावजूद भी पूरी सफाई नहीं होती। फिर वह गहराइयों में लगे हुए अयोनिसा मनसिकार, फिर वह कलेश फिर बाहर आकर निकलकर सामने आ जाते हैं और मनुष्य इस समाधि और इस समाधि को उस गहराई तक, सम्यक तक नहीं पहुंचा पाता, जिसको बुद्ध कहते हैं सम्यक समाधि के बाद निर्वाण घटित होता है। और यह पत्थर की तरह संस्कार होते हैं जो अंदर, जैसे मैंने बताया कि यह संस्कार आज के नहीं है, यह संस्कार तो हम, यह संस्कारों से तो हम बने हैं, इस काम वासना से ही हम पैदा होते हैं और यह काम वासनाओं से ही हम अगर एवोल्यूशन को देखें तो यह जो मैंने चार क्लास आपको पहले वर्णन किया कि घास फूस हैं तो कीड़े मकोड़े हैं, फिर उसके बाद पशु पक्षी हैं, फिर उसके बाद मनुष्य योनि है, मनुष्य में ही देवलोक देव योनियाँ भी आ जाती हैं, मनुष्य देव और देव योनियाँ जितनी भी हैं, यह सब जो भी चार क्लासें हैं, इन चार क्लासों में मनुष्य आकर फंसता है सिर्फ काम वासना से। तो यह पत्थर की तरह ये लकीरें होती हैं, बहुत गहरे संस्कार हैं और ये दबे रह जाते हैं। इनको निकालने के लिए हमें प्रतिकूल भावनाएं, प्रतिकूल मनसिकार करना होता है। इसी को भगवान ने हमें बताया कि संप्रज्ञान और विपश्यना यह साथ साथ चलने चाहिए। और वेदनाओं को उठते हुए, वेदनाओं को व्यय होते हुए जब हम देखते हैं और साथ में अपने अंदर इन मनसिकार को, इन भावनाओं को अंदर गहरे बैठे हुए इन संस्कारों को, जिनको कहते हैं कि कर्म, संचित कर्म, यह संचित कर्म इतने गहरे में संचित होते हैं कि फिर दोबारा से हमें सामने लाकर हमारे सामने आ जाते हैं और फिर हमें उसी तरह के कर्मों को अंजाम दे देते हैं और फिर हम यहाँ से फिर फंसे रह जाते हैं। तो इन देशनाओं से हमें समझने की कोशिश करनी होगी कि जिस यात्रा पर हम निकले हैं, जिस ध्यान साधना पर हम चले हैं, यह बहुत ज़रूरी तो है ही, और लेकिन यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हम इसको किसी गाइडेंस में, किसी गुरु की शरण में जाकर इसको समझें और करें। तभी हम अपने को धीरे धीरे सफाई करते हुए इस भवलोक से ऊपर उठेंगे। तो यह बात हमें आज समझ में आई है कि क्यों हमें प्रतिकूल मनसिकार, भगवान बुद्ध ने कहा कि प्रतिकूल मनसिकार के सहारे हम हकीकत को सामने रखते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई झूठी तसल्ली अपने को देनी है, ये कोई झूठी तसल्ली नहीं है। क्योंकि बुद्ध अगर कह रहे हैं कि अभी तुम इस रूप को देख रहे हो और इसमें इतना अहंकार तुम्हारे अंदर है कि मेरे जैसा कोई गा नहीं सकता, मेरे जैसा कोई नाच नहीं सकता, मेरे जैसे कोई किसी का चेहरा नहीं, मेरे जैसे किसी का रूप नहीं, मेरे जैसा किसी के अंदर किसी किसी का इस तरह से सुडौल शरीर नहीं, तो बुद्ध हमें कहते हैं कि तुम्हें अभी पता नहीं, तुम्हें अभी होश इसलिए पैदा नहीं हो पा रहा है क्योंकि तुम अभी देख नहीं पा रहे हो, तुमने अभी ध्यान से तुम्हारी ऑब्जर्वेशन नहीं है, अभी ध्यान तुम्हारा इतना गहरा नहीं कि तुम देख पाओ कि तुम्हारा ही जैसा व्यक्ति जिस जो इतना ही सुडौल था कभी, आज वह पचास साल या साठ साल में आते ही उसकी क्या हालत हुई है। और ऐसा नहीं कि हमें दिखाई नहीं दे रहा है, हम रोज़ चलते हुए लाखों हजारों लोगों को अब तक देख चुके हैं, लेकिन अभी हमारे अंदर यह बा, बात, बात समझ में नहीं आई। लाखों हजारों लोगों को हमने पढ़ा है, सुना है, हमने यह भी देखा कि वह व्यक्ति के अंदर जिसके अंदर खूब पैसा था, जो बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसका बिजनेस संसार में चल रहे थे, जैसा हम बनना चाहते थे, जिसको हम बिजनेस टाइकून कहते हैं, और जिसके जिस, जिस तरह से ही हम अपना जीवन जीना चाहते हैं और उसकी उन उसकी लकीर, उसकी लीक पर चलना चाहते हैं, लेकिन हमें हकीकत अभी पता नहीं कि वह आदमी किस तरह से जीवन जी रहा है, वह आदमी किस तरह से नींद की गोलियां खाकर ही अपनी नींद लेता है, यह अभी हमें पता नहीं कि वह व्यक्ति भोजन नहीं कर सकता, उस व्यक्ति के अंदर शुगर, उस व्यक्ति के अंदर हार्ट की प्रॉब्लम, उस व्यक्ति के अंदर फेफड़े की प्रॉब्लम, उस व्यक्ति के अंदर न जाने कितनी प्रॉब्लमें हैं, वो हमें नहीं दिखाई दे रही। हमें तो सिर्फ यह दिखा रहा है कि देखो वो भी व्यक्ति अपने प्राइवेट जेट में उड़ता है, उसका प्राइवेट जेट दिखाई दे रहा है हमें, उसका बिजनेस और उसकी उसके सिर्फ हमें यह दिखाई दे रहा है कि देखो इस व्यक्ति के फॉर्च्यून देखो, इसकी संपत्ति देखो, इसकी नेटवर्थ देखो। हम नेटवर्थ देख रहे हैं, हम यह नहीं देख रहे हैं कि वो व्यक्ति जीवन कैसे जी रहा है, क्यों? क्योंकि अभी तक हमारी वो समझ ही नहीं। हम तो यह सोच रहे हैं कि मेरी भी इतनी नेटवर्थ होती, मेरा भी इतना फॉर्च्यून होता तो शायद मैं कितना आनंद लूट रहा होता। लेकिन बुद्ध इसको बुद्धि नहीं कहते, बुद्ध इसको प्रज्ञा नहीं कहते। बुद्ध कहते हैं यह बेवकूफ़ी है, अभी हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, अभी हमारे अंदर होश नहीं है, स्मृति नहीं है, संप्रज्ञान नहीं है, अभी हमें समझ नहीं है, अभी हमें हकीकत का नहीं पता। और हम देख रहे हैं कि हमारा बाप जो आज से तीस साल पहले, अगर मेरी उम्र आज तीस साल है, तीस साल पच्चीस साल पहले जिस बाप को हमने देखा था, आज वो बाप बूढ़ा हो चुका है, तब वो बहुत जवान था। उसके बावजूद भी मैं ये सोच रहा हूँ कि मेरे अंदर इतना अहम और अहंकार है अपने सुडौल शरीर से, मैं ये सामने अपनी माँ और अपने बाप को नहीं देख पा रहा हूँ कि कल को मेरी भी यही गति होनी है। लेकिन मेरा अहंकार इतना है, मैं ऐसे सीना तान कर चलता हूँ, लोगों को डराता हूँ अपने शरीर से, लोगों को धमकाता हूँ, लोगों को यह बताने की कोशिश करता हूँ कि तुम मैं पता नहीं मैं कौन हूँ, या देखो मैं मेरे मेरा गाना देखो, मेरी आवाज़ देखो, मेरी कैसेटें देखो, मेरी पब्लिसिटी देखो। लेकिन मुझे नहीं पता चल रहा है कि आने वाले कल में इतना अहंकार और इतना अहम और इतना मान और इतनी इतनी मैं और मेरी जो हमने बना कर रखी है, यह झूठी है। बुद्ध हमें यह बताने की कोशिश कर रहे हैं और हमें यह समझना चाहिए, अगर हम ध्यान साधना की तरफ बढ़ गए हैं और हम किसी बुद्ध पुरुष की वाणियों को, उपदेशों को, उनकी देशनाओं को अपने जीवन में उतारना चाहते हैं, किसी भी बुद्ध पुरुष की, तो फिर हमें इन बातों पर विचार तो करना ही होगा, नहीं तो हम एक भंवर में फंसे ही रह जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम अभी गहराई में अपने जीवन में इन बातों को लागू नहीं कर पा रहे हैं। तो अब आज हमने समझा कि किस तरह से हमें प्रतिकूल मनसिकार की आवश्यकता है और क्यों आवश्यकता है। कल हम या अगले वीडियो में फिर हम बात करेंगे कि विपश्यना ध्यान साधना के लिए आनापान स्मृति, इरियापथ, संप्रज्ञान, प्रतिकूल मनसिकार के अलावा और क्या जरूरी समझने की आवश्यकता है। नमो बुद्धाय।